रेगुलेट GST और टेक्स अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंज आप TDS, Income Tax, GST और अकाउंटिंग सॉफ्टियर और डी ट्रेल के साथ कॉंप्लाइंस असानी से कर सकते हैं इन सॉफ्टियर के डेमो देखने के लिए आप हमें मुबाइल नंबर के साथ इमेल कर दीजिए taxil.gmail.com पर जिन व्यक्तियों का GST नंबर कैंसल किया गया है GST और उनके लिए बहुत अच्छी ख़बर है गोर्मेंट के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया है 34 अबली 2021 जिसमें के गोर्में ने कहा है कि जिन व्यक्तियों का GST नंबर कैंसल किया गया है वो से री स्टार्ट करवाने के लिए यानि की रेवोकेशन के लिए अप्लिकेशन फाइल कर सकते हैं यदि इसके लिए उनकी जो डेट थी 1st मार्ट 2020 से 31st गर्ष 2021 के बीच में आ रही थी अब वो यह अप्लिकेशन 30 सब्तमबर 2021 तक GST पॉर्टल पर फाइल कर सकते हैं यहां पर क्लरिफाई किया गया है कि इस नोटिफकेशन का बेनिफिट उन सभी लोगों को मिलेगा जिनकी के यह रेवोकेशन की अप्लिकेशन प्रेंडिंग है GST ओफिसर के पास या फिर GST ओफिसर ने उनकी अप्लिकेशन को रिजेक्ट कर दिया है उस case में भी वो यह रेवोकेशन करवा सकती है लेकिन यह रेवोकेशन तभी करवाई जा सकती है यदि GST ओफिसर के दुवारा रेजिस्टिशन कैंसल किया गया है GST ओफिसर के सेक्शन 29 सब सेक्शन 2 क्लोज B और C के अंतरगत फिर यह है GST ओफिसर के सेक्शन 29 जो पिताता है कि अंतरगत क्लोज भी है यानि कर दिव्यक्टि में इस कमोपोजिशन competitive की है और उसने लगाता three tax period के लिए GST ओफिसर का सब भ्याइद है या फिर ग्रक्ति के पास रागुलर स्कीम है और वो लगाता 6 months के लिए continuously GST return file नहीं करता है तो उस case में GST officer taxpayer का GST number cancel कर सकता है तो यदि ऐसे taxpayer हैं जिनका के GST number cancel किया गया है GST officer के दोबारा GST return file ना करने की वज़े से वो अब revocation की application 30 September 2021 तक file कर सकते हैं GST portal पर उमीद करते हैं दोस्तों आपके लिए नियूज यूजफुल ही होगी कि पहलाई की जिए और शेर की जिए ताकि सभी लोगों तक के जानकार ही पहुंच पाए और वो GST के compliance कर पाए आप हमें telegram app csfb-sync taxil पर जोइन कर सकते हैं ताकि आप GST और income test के regular update अपने mobile पर ही फ्राप्ट कर सकें